Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Friends, अपन जो जीके की टेन थाउजेंड क्वेश्चन की जो सीरीज़ पढ़ रहे हैं उसका आज का जो थर्ड टॉपिक है वो है राजस्थान प्रमुख जलवायु और संसाधन। तो देखते हैं अपने टॉपिक के क्वेश्चंस की तरफ। चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है राजस्थान में मछली निषेध काल कब से कब तक होता है? सिक्सटीन जुलाई से थर्टी वन सितंबर तक, सिक्सटीन जून से थर्टी वन अगस्त तक, टेन फरवरी से थर्टी वन मार्च तक और नाइन जून से थर्टी वन सितंबर तक। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, सिक्सटीन जून से थर्टी वन अगस्त तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी वन ईस्वी में राज्य के किस स्थान का तापमान शून्य से भी कम रिकॉर्ड किया गया? उदयपुर, आबू, चूरू, गंगानगर। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका बी, आबू। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्य के किस भूभाग में अधिशेष जल की सर्वाधिक मात्रा विद्यमान रहती है? उत्तरी पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी पूर्वी और दक्षिणी। तो राइट ऑप्शन है डी, दक्षिणी। नेक्स्ट है जलवायु वेत्ता व्लादिमीर कोपेन कहाँ के निवासी थे? अमेरिकन, जर्मन, भारतीय और फ्रेंच। तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, जर्मन। नेक्स्ट, राज्य में सर्वाधिक वज्र तूफान किन जिलों में आते हैं? झालावाड़ और जयपुर, सीकर और झुंझुनू, करौली और दौसा, भरतपुर और धौलपुर। तो इसका राइट ऑप्शन है फ्रेंड्स ए, झालावाड़ और जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्य की लगभग सारी वर्षा गर्मियों में किन हवाओं से होती है? पशुआ हवाओं से, मानसूनी हवाओं से, चक्रवातों से, व्यापारिक हवाओं से। तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी, मानसूनी हवाओं से। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, राजस्थान में सबसे छोटा दिन कब होता है? 22 दिसंबर, 23 दिसंबर, 21 जनवरी और 21 दिसंबर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए, 22 दिसंबर। नेक्स्ट है राज्य की जलवायु की मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ पे आर्द्रता की बहुत कमी नहीं होती है, तापक्रम काफ़ी ऊंचा रहता है, अधिक मात्रा में वर्षा होती है या तापक्रम में अत्यधिक अंतर दिखलाई देता है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, तापक्रम में अत्यधिक अंतर दिखलाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पश्चिमी विक्षोभों जिनसे शीतकाल में राजस्थान में वर्षा या मावठ होती है की उत्पत्ति का क्षेत्र कौन सा है? तो फर्स्ट ऑप्शन है हिंद महासागर, अरब की खाड़ी भूमध्य सागर, अटलांटिक महासागर और कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, अरब की खाड़ी भूमध्य सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं फ्रेंड्स अपन, जो कि है टेन नंबर, राज्य के किस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक है? डूंगरपुर, जयपुर, जैसलमेर और श्री गंगानगर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान में कम वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? बंगाल की खाड़ी मानसून की आर्द्रता लगभग समाप्त हो जाना, अरावली पर्वतमाला का अरब सागरीय मानसून की दिशा में समांतर होना, अत्यधिक गर्मी के कारण मानसूनी हवाओं की आर्द्रता घट जाना या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में वर्षा वाले दिनों की संख्या सर्वाधिक होती है? झालावाड़, सिरोही, उदयपुर या चित्तौड़गढ़। तो इसका राइट ऑप्शन होगा friends Jhalawar A. Next question है, निम्न में से कौन सा जिला अर्धशुष्क प्रदेश में आता है? टोंक, अजमेर, भरतपुर, नागौर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा friends D, Nagaur. Next question है, जून माह में राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग में न्यून वायुदाब क्यों रहता है? तो ऑप्शन देखते हैं, वायुदाब पेटियों के खिसकने के कारण, राज्य से कर्क रेखा के गुजरने के कारण, सूर्यताप की अधिक प्राप्ति और समुद्र तट से दूरी के कारण या फिर कम तापमान के कारण। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, सूर्यताप की अधिक प्राप्ति और समुद्र तट से दूरी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में आपेक्षिक आर्द्रता सर्वाधिक कब रहती है? जून जुलाई, जुलाई अगस्त, अगस्त सितंबर या दिसंबर जनवरी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, जुलाई अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स अपना, राजस्थान में उष्ण मरुस्थलीय जलवायु के लिए कोपेन ने किस कूट का प्रयोग किया? A W, B S H W, B W H W या फिर सी डब्ल्यू जी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों ही मानसून से अधिक वर्षा प्राप्त करता है? दक्षिणी पश्चिमी, पूर्वी, पश्चिमी या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका ए, दक्षिणी पश्चिमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में हवाओं के चलने की दिशा प्राय क्या होती है? पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिण से दक्षिण से उत्तर की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए, पूर्व से पश्चिम की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? जैसलमेर, बाड़मेर, पाली, जालोर। राइट ऑप्शन होगा ए, जैसलमेर। नेक्स्ट है, अर्ध शुष्क जलवायु वाला जिला है जोधपुर, बूंदी, जयपुर या कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए, जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड कौन सा है? बाढ़ संभावित पूर्वी मैदानी भाग, आर्द्र दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र, आर्द्र दक्षिणी मैदानी खंड या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स आर्द्र दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापक्रम, वर्षा एवं आर्द्रता के आधार पर राजस्थान को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा जा सकता है? सेवन नाइन सिक्स फाइव। तो इसका राइट ऑप्शन होगा friends five, D number. Next question है फ्रेंड्स, खंडिन वर्षा जल संग्रहण की परंपरागत विधि पाई जाती है? झालावाड़ में, अलवर में, जैसलमेर या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, जैसलमेर में। नेक्स्ट है, राजस्थान में गर्मी के मौसम में चलने वाली शुष्क व अति गर्म हवाओं की दिशा क्या रहती है? तो इसका राइट ऑप्शन देखते हैं, पूर्व से पश्चिम की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर या फिर दक्षिण से उत्तर की ओर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी, पश्चिम से पूर्व की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत 100 सेंटीमीटर से अधिक है? कोटा, सिरोही, झालावाड़ या फिर बारा। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी, झालावाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मियों में माउंट आबू का तापमान राजस्थान के अन्य स्थानों की तुलना में कम रहता है, क्यों रहता है कम? तो देखते हैं ऑप्शन। राजस्थान में माउंट आबू की समुद्र तट से दूरी सर्वाधिक है, माउंट आबू में मानसूनी हवाओं का प्रभाव अधिक रहता है, या फिर माउंट आबू उच्च स्तर ऊंचाई पर अवस्थित है, या डी ऑप्शन माउंट आबू पर वायुमंडलीय दबाव कम है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी, माउंट आबू उच्च स्तरीय ऊंचाई पर अवस्थित है। नेक्स्ट है, पुरवाई या पुरवैया क्या है? देखते हैं, अरब सागर से आने वाली मानसूनी पवनें, बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी पवनें, पश्चिमी वायु विक्षोभ और डी है सभी प्रकार की मानसूनी हवाएं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी पवनें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी एट नंबर, पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के लिए उत्तरदायी मूल अंशदायी कारण क्या है? तो ऑप्शन देखते हैं, वृष्टि छाया प्रदेश में क्षेत्र की अवस्थिति, अति उष्ण खंड स्थल खंड पर दक्षिणी पूर्वी आर्द्रतावाही हवाओं का आकस्मिक प्रवेश, भारतीय मानसून का प्रक्रिया तंत्र, अरावली पर्वत श्रेणी का समानांतर होना। तो राइट ऑप्शन होगा डी, अरावली पर्वत श्रेणी का समानांतर होना। नेक्स्ट, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र नगण्य वर्षा वाला है? उत्तरी पूर्वी, उत्तरी पश्चिमी, दक्षिण पूर्वी या दक्षिणी पश्चिमी? तो राइट ऑप्शन होगा बी, उत्तरी पश्चिमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राज तापक्रम में प्राय एक रूपता, अपेक्षाकृत अधिक आर्द्रता एवं सामयिक वर्षा राज्य के किस भूभाग की विशेषता है? उत्तरी राजस्थान, अरावली का पश्चिमी भाग, अरावली का पूर्वी भाग और बांगड़ प्रदेश। तो राइट ऑप्शन होगा सी, अरावली का पूर्वी भाग। नेक्स्ट है, राजस्थान का निम्न में से कौन सा क्षेत्र अत्यधिक नम है? हाड़ौती, मेवात, बांगड़ या कोई नहीं? तो राइट ऑप्शन होगा ए, हाड़ौती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के पश्चिमी भाग में तापमान की अतिशयता का निम्नांकित में से प्रमुख कारण क्या है? समुद्र तट से दूरी, धरातल का स्वभाव, सूर्य ताप की अधिक मात्रा या फिर वायु दिशा। तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, धरातल का स्वभाव। नेक्स्ट है, ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक आंधियां निम्नलिखित में से किस जिले में चलती है? बीकानेर, बाड़मेर, नागौर, गंगानगर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी, गंगानगर। नेक्स्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक गर्म व शुष्क स्थल कौन सा है? फलोदी, रणकपुर, भिवाड़ी और सरदार शहर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका ए, फलोदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन सा सुमेलित नहीं है? दक्षिणी राजस्थान, अर्ध शुष्क मरुस्थल, शुष्क मरुस्थल या फिर उत्तरी राजस्थान। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी, उत्तरी राजस्थान। नेक्स्ट, राजस्थान के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र की जलवायु कैसी है? संपूर्ण क्षेत्र की उष्ण जलवायु, संपूर्ण क्षेत्र की शुष्क व विषम जलवायु, पूर्व में आर्द्र तथा पश्चिम में शुष्क या फिर पूर्व में शुष्क तथा पश्चिम में आर्द्र। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, संपूर्ण क्षेत्र की शुष्क व विषम जलवायु। नेक्स्ट है, राज्य के विभिन्न प्राकृतिक विभागों एवं उनकी जलवायु को सुमेलित कीजिए। तो एक तरफ विभाग दिए गए हैं और दूसरी तरफ जलवायु दी गई है, जिसमें विभाग है पूर्वी मैदानी भाग, दक्षिण पूर्वी पठारी भाग, उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल और मध्यमवर्ती पहाड़ी क्षेत्र। और जलवायु है शुष्क, उप आर्द्र, अति आर्द्र या फिर आर्द्र। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी। नेक्स्ट, राजस्थान में सबसे गर्म और सबसे ठंडे महीने का निम्न में से कौन सा युग्म सही है? जून दिसंबर, जून जनवरी, मई दिसंबर या मई जनवरी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, जून जनवरी। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत न्यूनतम 20 सेंटीमीटर या उससे भी कम है? बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर या जोधपुर। तो राइट ऑप्शन होगा बी, जैसलमेर। नेक्स्ट है, किसी स्थान की जलवायु के निर्धारक घटक कौन कौन से हैं? तापक्रम, आर्द्रता व वर्षा, वायुवेग व वायुदाब या उक्त सभी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, उक्त सभी। नेक्स्ट है, भारत में उपलब्ध निम्न परिस्थितियों में से राजस्थान में सर्वाधिक रूप से उपलब्ध है। वायु तापमान में अतिशयता, निम्न सापेक्षिक आर्द्रता, वर्षा में बहुत अधिक विषमता, सूर्य धूप की दीर्घावधि। तो राइट ऑप्शन होगा इसका सी, वर्षा में बहुत अधिक विषमता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश की जलवायु अति आर्द्र प्रकार की है? दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग, पूर्वी मैदानी भाग, मध्यवर्ती अरावली प्रदेश और उत्तर पश्चिमी शुष्क प्रदेश। तो राइट ऑप्शन होगा ए, दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग। नेक्स्ट है, मानसूनी सवाना प्रकार की वनस्पति राज्य के किस जलवायु प्रदेश में पाई जाती है? अर्ध शुष्क, शुष्क, आर्द्र और अति आर्द्र। तो राइट ऑप्शन होगा इसका डी, अति आर्द्र। 44 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। प्राकृतिक वनस्पति के वितरण को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? धरातलीय, जलवायु, मिट्टी या जैविक कारक। तो राइट ऑप्शन होगा बी, जलवायु। नेक्स्ट है, बरखान का क्या तात्पर्य है? मुल्तानी मिट्टी, गहरी खड्ड युक्त बीहड़ भूमि, अर्धचंद्राकार रेतीले टीले या लहरदार रेगिस्तानी टीले। तो राइट ऑप्शन होगा सी, अर्धचंद्राकार रेतीले टीले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला झालावाड़, न्यूनतम वर्षा वाला जिला जैसलमेर, सर्वाधिक बीहड़ भूमि का विस्तार भरतपुर। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स लास्ट जो है डी, सर्वाधिक बीहड़ भूमि का विस्तार भरतपुर।
नेक्स्ट, राज्य के किस क्षेत्र में वर्षा में अधिक परिवर्तनशीलता दृष्टिगोचर होती है? पूर्वी मैदानी भाग, मरुस्थलीय क्षेत्र, शेखावाटी प्रदेश और चंबल बेसिन। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, मरुस्थलीय क्षेत्र। नेक्स्ट, राज्य में ग्रीष्म ऋतु में पश्चिम से पूर्व की ओर प्रभावित प्रवाहित होने वाली गर्म व शुष्क हवाएं क्या कहलाती है? पूर्वाई, भभुल्य, लू या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा सी, लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आख, खेजड़ी, रोहिड़ा, बबूल, कंटीली झाड़ियाँ, फॉग आदि वनस्पति राज्य के किस जलवायु प्रदेश में पाई जाती है? तो इसका ऑप्शंस है उप आर्द्र जलवायु प्रदेश, आर्द्र जलवायु प्रदेश, अति आर्द्र जलवायु प्रदेश या अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका डी, अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश। नेक्स्ट, राज्य में भारतीय मौसम विभाग की वैधशाला कहाँ स्थित है? जैसलमेर, माउंट आबू, कोटा या जयपुर। तो राइट ऑप्शन होगा जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 80 डिग्री से 150 डिग्री औसत वार्षिक वर्षा एवं 30 डिग्री से 34 डिग्री औसत वार्षिक तापमान राज्य के किस जलवायु प्रदेश की विशेषता है? अति आर्द्र जलवायु, आर्द्र जलवायु, अर्धशुष्क जलवायु या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए, अति आर्द्र जलवायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर नवंबर में राजस्थान में मानसून प्रत्यावर्तन के समय मानसूनी हवाओं लौटते हुए मानसून के प्रवाह की दिशा क्या रहती है? दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा बी, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर। नेक्स्ट, राजस्थान के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग में तापमान अपेक्षाकृत कम रहने का प्रमुख कारण क्या है? कर्क रेखा से समीपता, समुद्र तल से ऊंचाई, सूर्य ताप की कम मात्रा या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा समुद्र तल से ऊंचाई। नेक्स्ट, राज्य में सूर्य के प्रकाश की सर्वाधिक अवधि किस दिन रहती है? 21 मई, 22 जून, 21 जून या 21 मार्च। तो राइट ऑप्शन होगा 21 जून। नेक्स्ट, राजस्थान के किस क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? पूर्वी क्षेत्र, पूर्वी उत्तरी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा पश्चिमी क्षेत्र। नेक्स्ट है, कुरिया शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? अर्ध अकाल, महाकाल, पूर्व अकाल या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा अर्ध अकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, राजस्थान में मानसून सर्वप्रथम किस जिले में प्रवेश करता है? जालोर, बांसवाड़ा, सिरोही या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा बांसवाड़ा। नेक्स्ट, अरावली क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत क्या है? 80 सेंटीमीटर, 140 सेंटीमीटर, 75 सेंटीमीटर या 110 सेंटीमीटर। तो राइट ऑप्शन होगा 80 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं 59 नंबर, केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य राज्य के किस जलवायु प्रदेश में स्थित है? अति आर्द्र जलवायु, आर्द्र जलवायु, उप आर्द्र जलवायु या अर्ध शुष्क। तो राइट ऑप्शन होगा आर्द्र जलवायु। नेक्स्ट है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश में राज्य का कौन सा क्षेत्र आता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है झालावाड़, बारा, कोटा, बूंदी। नेक्स्ट है उदयपुर, सिरोही, राजसमंद, पाली, और सी ऑप्शन है जैसलमेर, पश्चिमी बाड़मेर, पश्चिमी बीकानेर, उत्तरी पश्चिमी जोधपुर। नेक्स्ट है चूरू, बीकानेर, हनुमानगढ़, सीकर और गंगानगर। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी। नेक्स्ट राजस्थान के अधिकांश भाग के समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तो 370 मीटर या कम, 1035 मीटर से अधिक, 922 मीटर या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका ए, 370 मीटर या कम। नेक्स्ट है थार मरुस्थल में रात्रि का तापमान गर्मियों में अचानक गिर जाता है। वातावरण की शुष्कता, स्वच्छ आकाश, मिट्टी की बलुई प्रकृति, वनस्पति का अभाव या फिर वायुमंडलीय दबाव के कम होने, नग्न चट्टानों की उपस्थिति, बालू के टीलों की उपस्थिति के कारण या फिर झीलों की उपस्थिति, अधिवासियों की विरलता, उच्च वायु वेग या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका ए, वातावरण की शुष्कता, स्वच्छ आकाश, मिट्टी की बलुई प्रकृति और वनस्पति का अभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सी विशेषता अरावली पर्वतमाला के पूर्वी भाग में नहीं मिलती? सामयिक वर्षा, तापक्रम में प्राय एक रूपता, अधिक आर्द्रता, अधिक दैनिक तापांतर। तो राइट ऑप्शन होगा इसका डी, अधिक दैनिक तापांतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को किन आधारों पर बांटा जाता है? तापमान और वर्षा की मात्रा, आर्द्रता व वनस्पति, तापमान एवं आर्द्रता, वाष्पीकरण की मात्रा एवं वनस्पति। तो राइट ऑप्शन होगा तापमान और वर्षा की मात्रा। नेक्स्ट, समान वर्षा के स्थानों को मिलाने वाली रेखा को कहा जाता है समवर्षा रेखा, समदाब रेखा, समताप रेखा या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा समवर्षा रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल के कच्चे गोलाकार घर को क्या कहा जाता है? माल्या, टापल्या, झुम्पा या फिर कोठी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका झुम्पा। नेक्स्ट है, डी ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है मेवाड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बूंदी, सवाई माधोपुर या फिर भरतपुर। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका सी, बूंदी, सवाई माधोपुर। नेक्स्ट, राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वतमाला के निम्न में से कौन सी स्थिति के कारण है? तो ऑप्शन देखते हैं, इसका मानसून के समानांतर होना, मानसून दिशा के विपरीत होना, श्रृंखला में कटाव होना, श्रृंखला का वनस्पति विहीन होना। तो राइट ऑप्शन होगा इसका मानसून के समानांतर होना। नेक्स्ट, राजस्थान में सर्वाधिक ओलावृष्टि वाला जिला है जैसलमेर, करौली, सिरोही या जयपुर। तो राइट ऑप्शन है जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, झाला लू के साथ पृथ्वी पर झिलमिलाती वाष्प जैसी लहरों को कहा जाता है, जबकि ओस के बरसते कणों से छा जाने वाले अंधकार को क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन देखते हैं, अड़ाव, सूर्य, धुर या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन जो है वो है धुर। नेक्स्ट है, राजस्थान के सर्वाधिक निकट स्थित सागरीय भाग कौन सा है? कच्छ की खाड़ी, अरब अरब सागर, मन्नार की खाड़ी या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा कच्छ की खाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो ऑप्शन देखते हैं, पवनों की दिशा, सूर्यताप की मात्रा, उपयुक्त दोनों या फिर कोई भी नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा दोनों, पवनों की दिशा और सूर्यताप की मात्रा। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। तो उसके अंदर देखते हैं, ऑप्शन सुवा सुवाठान परवाई, बूढ़ या बड़ी परवाई, समदरी, सूर्या और भगुन्यु। और एक तरफ के ऑप्शन हैं रेत उड़ाते हुए वात्या चक्र, उत्तर पश्चिम से चलने वाली हवा, दक्षिण पश्चिम से चलने वाली हवा, आग्नेय कोण से बहने वाली हवा या सदा वर्षा साथ लाती है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए। नेक्स्ट, राजस्थान में दोंगड़ा किसे कहा जाता है? मानसून पूर्व की वर्षा, मानसून पश्चात की वर्षा, उपयुक्त दोनों या कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा मानसून पूर्व की वर्षा। नेक्स्ट है फ्रेंड, निम्न को सुमेलित कीजिए, जिसमें है अड़ाव, तुवा, बगुण्यो, आथुणु, धरोड़ या धराऊ या फिर सिल्ली। और एक तरफ के ऑप्शन है पौष महीने में चारों ओर से प्रवाहित वायु को कहते हैं, उत्तर दिशा से चलने वाली वायु को कहते हैं, पश्चिमी दिशा की वायु को कहते हैं, ये रेत उड़ाते हुए वात्य चक्र को कहते हैं, या फिर ज्येष्ठ माह की तेज गर्मी के झोंकों वाली हवा को कहते हैं, भयंकर ध्वनि के कारण ध्वनि के साथ अति तीव्र गति वाली वायु को कहते हैं। तो इसके राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान के मरुस्थल में वर्षा का अभाव रहता है, या हैन सॉन्ग के समय राजस्थान के मरु प्रदेश को गुज्जर देश के नाम से जाना जाता था। वर्तमान में राजस्थान के मरुदेश को थार का मरुस्थल कहा जाता था, या राजस्थान का मरुस्थल बीकानेर, जैसलमेर, कोटा, उदयपुर और अजमेर तक विस्तृत है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, राजस्थान का मरुस्थल बीकानेर, जैसलमेर, कोटा, उदयपुर और जैसल अजमेर तक विस्तृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, लू शब्द किस प्रकार की हवाओं को स्पष्ट करता है? जल राशियों की ओर से आने वाली हवाएं, थार मरुस्थल से चलने वाली हवाएं, समगति से बहने वाली हवाएं, धूल भरी व शुष्क हवाओं का चलना। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका डी, धूल भरी व शुष्क हवाओं का चलना। नेक्स्ट है, ग्रीष्म ऋतु में राजस्थान में कम वायुदाब का क्षेत्रफल कहाँ बनता है? दक्षिणी क्षेत्र में, पूर्वी क्षेत्र में, पश्चिमी क्षेत्र में या उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में? तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में। नेक्स्ट है, टिवोर्थी के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग जिस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है वह कौन सा है? तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट है, कौन सा जिला राज्य के शुष्क प्रदेश में शामिल नहीं है? बाड़मेर, जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर। तो राइट ऑप्शन होगा जयपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन, राजस्थान में वार्षिक वर्षा का औसत क्या है? 110 सेमी, 75 सेमी, 57.51 सेमी और 54.51 सेमी। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड सी, 57.51 सेमी। नेक्स्ट है, राजस्थान की जलवायु का प्रमुख लक्षण यह है कि यहाँ पे क्या है, तापक्रम काफ़ी ऊंचे रहते हैं, तापक्रम में अधिक अंतर दृष्टिगत होता है, अत्यधिक मात्रा में वर्षा होती है या आर्द्रता की बड़ी कमी होती है। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, तापक्रम में अधिक अंतर दृष्टिगत होता है। नेक्स्ट, राजस्थान में मानसून वर्षा किस दिशा में बढ़ती है?
दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व और दक्षिण से उत्तर। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका बी, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर। नेक्स्ट है, राज्यों को दो असमान जलवायु वाले क्षेत्रों में विभाजित करने वाली 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा कहाँ से गुजरती है? अरावली के सहारे सहारे, अरावली के लंबवत, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर या फिर कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा अरावली के सहारे सहारे। नेक्स्ट है, राजस्थान में मानसून के प्रत्यावर्तन का समय क्या है? जून और जुलाई, जनवरी और फरवरी, अक्टूबर से मध्य नवंबर या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स अक्टूबर से मध्य नवंबर। नेक्स्ट, राजस्थान की जलवायु की विशेषता नहीं है। थ्री थाउजेंड मिमी वर्षा, अति आर्द्रता, खंड वृष्टि या शुष्कता। तो राइट ऑप्शन होगा थ्री थाउजेंड मिमी वर्षा। नेक्स्ट है, ग्रीष्म ऋतु में राज्य के थार मरुस्थल में नमी की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत होती है? फाइव प्रतिशत, वन प्रतिशत, टेन प्रतिशत या नाइन प्रतिशत? तो राइट ऑप्शन होगा इसका बी, वन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राज्य में जून से सितंबर की अवधि में पूर्व से पश्चिम की ओर किसकी मात्रा में कमी आती है? तापमान, वर्षा, आर्द्रता या शुष्कता? तो राइट ऑप्शन होगा वर्षा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं? झालावाड़, बांस बांसवाड़ा, भरतपुर, धौलपुर, अलवर, जयपुर, बूंदी, सिरोही। तो राइट ऑप्शन होगा झालावाड़, बांसवाड़ा। नेक्स्ट है, थॉर्नवेट के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग जिस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है वह कौन सा है? तो राइट ऑप्शन होगा इसका B, D A W. Next question है फ्रेंड्स, वार्थो के अनुसार बी डब्ल्यू एच जलवायु प्रदेश में कौन से जिलों का क्षेत्र आता है? जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर। नेक्स्ट है जयपुर, दौसा, अलवर। नेक्स्ट है कोटा, बूंदी, झालावाड़ और उसका नेक्स्ट है नागौर, पाली, जालोर। तो राइट ऑप्शन होगा friends A, Jaisalmer, Bikaner, Ganganagar. Next है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से अभिप्राय है शुष्क शीत जलवायु, शुष्क उष्णकटिबंधीय मरुस्थल, आर्द्र या फिर अति आर्द्र। तो राइट ऑप्शन होगा बी, शुष्क उष्णकटिबंधीय मरुस्थल। नेक्स्ट राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिणी और पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, बारा तथा झालावाड़। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यदि आप लूनी नदी के किनारे इसके उद्गम से अंत तक की यात्रा करते हैं तो आप इसकी सहायक नदियों को किस क्रम में पाएंगे? सुकड़ी, बांडी, जवाई, गुइया। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका जो कूट है वो जो कूट दिए हुए हैं उसके अंदर से राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए, ए जो कूट है वो। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक वर्षा की परिवर्तिता पाई जाती है? सुदूर पश्चिमी भाग, उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिणी भाग, उत्तरी भाग। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए, सुदूर पश्चिमी भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा किस कारणों से होती है? दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी हवाओं के कारण, पश्चिमी विक्षोभ के कारण, पछुआ हवाओं के कारण, हिमालय से टकराकर वापस लौटती मानसूनी हवाओं के कारण। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स बी, पश्चिमी विक्षोभ के कारण। नेक्स्ट है, राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है? टू, वन, थ्री और फोर। तो राइट ऑप्शन होगा टू। नेक्स्ट है, राजस्थान में लौटते मानसून की ऋतु है जुलाई से अगस्त, जनवरी से फरवरी, अक्टूबर से दिसंबर या मार्च से जून। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, अक्टूबर से दिसंबर तक की। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से किन जिलों में बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका ए, बाड़मेर, जोधपुर, नागौर और सीकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान में बार बार होने वाले सूखे एवं अकाल का प्रमुख कारण क्या है? वनों का अवक्रमण, जल का अविवेकपूर्ण उपयोग, अनियमित वर्षा या फिर भूमि का कटाव। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका सी, अनियमित वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान की जलवायु के संबंध में निम्न कथनों की समीक्षा कीजिए। यहाँ की जलवायु उपोष्ण शुष्क प्रकार की है। यहाँ की जलवायु दशाएँ तापमान एवं वर्षा की अतिशयता से युक्त है। यहाँ की जलवायु उष्ण आर्द्र श्रेणी की है या फिर यहाँ वर्षा की मात्रा दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर कम होती जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1000 मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह से गुजरती है। तो ऑप्शन है सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। नेक्स्ट है सिरोही, चित्तौड़गढ़, कोटा और बारा से। नेक्स्ट है जालोर, पाली, अजमेर और करौली से। नेक्स्ट है उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा और बारा से। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वायु के एक नमूने में वास्तविक नमी की मात्रा संतृप्त वायु की उसी मात्रा में तथा उसी तापमान पर निहित आर्द्रता का प्रतिशत क्या कहलाता है? निरपेक्ष आर्द्रता, सापेक्ष आर्द्रता, विशिष्ट आर्द्रता या वाष्प दाब। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सापेक्ष आर्द्रता। नेक्स्ट है बड़ोपल गांव जिसके लिए प्राय जाना जाता है वह है जिप्सम का उत्पादन, भूगर्भीय जल का ऊपर आकार एकत्रित होना या सेम, कपास उत्पादन या पशु मेला। तो राइट ऑप्शन होगा कपास उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में बाड़मेर के कवास स्थान पर भीषण बाढ़ आई थी?
2005, 2006, 2007 या 2008 में। तो राइट ऑप्शन होगा 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ आती है? सोजत में, अजमेर में, बालोतरा में या फिर सवाई माधोपुर में? तो राइट ऑप्शन है बालोतरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में मई जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी जो आंधियां हैं उसके लिए उत्तरदायी कौन है? कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति, अरावली पहाड़ी दक्षिण पश्चिमी हवाओं के समानांतर अति तीव्रगामी पूर्वी हवाओं की उत्पत्ति। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स डी, केवल ए मीन्स कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कथन अ और कथन र। कथन अ है राजस्थान में सूखा और अकाल अक्सर आते हैं और कथन र जो है वो है यहाँ पर भूमि एवं वनों का प्रचंड अवक्रमण हुआ है। इस संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका बी सही है, लेकिन र गलत है। जो अ ऑप्शन है वो सही है और र क्या है, गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, राजस्थान में अरावली पर्वत श्रेणियाँ मानसूनी वर्षण करने में असफल रहती है क्योंकि यह पर्याप्त नहीं है, मानसून उन तक नहीं पहुंच पाता है, यह हवाओं की दिशा में समानांतर है और यह हरियाली से पूर्ण नहीं है। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, यह हवाओं की दिशा के समानांतर है। नेक्स्ट है, पेड़ों की अधिक कटाई से लोग विस्थापित हो जाते हैं, पर्यावरण संकट उत्पन्न हो जाता है, प्रदूषण बढ़ता है या रोजगार बढ़ता है। तो राइट ऑप्शन होगा इसका डी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो है वो तीनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। राजस्थान में वर्षा दक्षिण और दक्षिण पूर्व से उत्तर और उत्तर पश्चिम में घटती जाती है। सेकंड ऑप्शन है, मानसून की अरब सागरीय शाखा राजस्थान में वर्षा का प्रमुख स्रोत है। थर्ड ऑप्शन है, पश्चिमी राजस्थान केवल शीतकाल में वर्षा प्राप्त करता है। और फोर्थ ऑप्शन है, राजस्थान का फिफ्टी प्रतिशत भाग शुष्क एवं अर्ध शुष्क जलवायु का है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स सी, जो फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन और जो फोर्थ ऑप्शन है वो ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु में पश्चिमी राजस्थान में अधिक ठंड पड़ने का प्रमुख कारण क्या है? रेतीला धरातल होना, वन क्षेत्र का अधिक होना, बर्फबारी होना, अधिक वर्षा होना। तो राइट ऑप्शन है रेतीला धरातल होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी समवर्षा रेखा बनाती है? 15 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, 40 सेमी और 80 सेमी। तो राइट ऑप्शन होगा 40 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, राजस्थान में वार्षिक वर्षा का औसत कितना है? 48 से 52 सेमी, 63 से 67 सेमी, 57 से 58 सेमी और 58 से 62 सेमी। तो राइट ऑप्शन होगा इसका सी, 57 से 58 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कृषि जलवायु खंड है। आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र, अर्ध शुष्क पूर्वी मैदानी क्षेत्र, बाढ़ संभाव्य पूर्वी मैदानी क्षेत्र, आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदानी क्षेत्र। तो राइट ऑप्शन होगा ए, आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है। आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र, सिंचित उत्तरी पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र और बाढ़ संभाव्य पूर्वी मैदानी क्षेत्र। तो राइट ऑप्शन होगा इसका शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजस्थान के उक्त मानचित्र में कोपेन के जलवायु प्रदेशों को वन, टू, थ्री और फोर से अंकित किया गया है। नीचे दी गई क्रमावली में इनका सही अनुक्रम पहचानिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मानचित्र जो है वो बनाया हुआ है और यहाँ पे एक तरफ उनके ऑप्शन दिए गए हैं। तो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स इसका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोपेन वर्गीकरण के आधार पर कौन सा डूंगरपुर जिले के लिए है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर में किस प्रकार की जलवायु मिलती है? तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन होगा ए। तो यहाँ पे आज का अपना जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है। अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा और आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है वो अच्छी तरीके से समझ में आ गए हों तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और हाँ कमेंट करके बताना कि आपको नेक्स्ट टॉपिक कौन सा पढ़ना है। तो तब तक के लिए आप इन सारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हाँ जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको रोज़ाना के जो एग्ज़ाम के वीडियोस हैं वो मिल सके ईजीली। तब तक के लिए thank you very much, bye bye, have a good day.